गनेशाय नमह, श्री शिवकुरान रुद सहिता का कुमार्खन चतुर्थ भाग अध्याय सत्रह, शिवा का अपनी म्यासी गनेश को उत्पन करके द्वारपालपद पर नियुक्त करना, गनेश द्वरा शिवजी की रोके जाने पर उनका शिवगुनों की साथ भयान कर संग्र शिवजी द्वारा गनेश का शिरश्चेदन कुपित हुई शिवा का शक्तियों को उत्पन करना और उनके द्वारा प्रलया मचाया जाना, देवताओं और रिशियों का स्तवन द्वारा पार्वती को प्रसंद करना, उनके द्वारा पुत्र को जिलाये जाने की बात कही ज पर शिव जी के अग्यानुसार हाथी का सिर लाया जाना और उसे गनेश के धर से जोड़ कर उन्हें जीवित करना। जो समपूर्ल मंगलों के लिए भी मंगल स्वरूप है वर्नन कीजिए। करता जिसमें क्रिपालो शिंकर ने ही उनका मस्तक काट लिया था। मुने इस विश्य में तुम्हें सिंदेह नहीं करना चाहिए क्योंकि भगवान शंभू कल्यानकारी स्रिष्टी करता और सबके स्वामी हैं। वे ही सगुन और निर्गुन भी हैं। उनही की लीला से सारे विश्व की स्रिष्टी, रक्षा और विनाश होता है। मुनिश्रेश, अब प्रस्तुत विश्य को आदरपूर वक्ष्रवन करो। एक समय पार्वती जी की जया विजया नाम वाली सखिया उनके पास आकर विचार करने लगी सखिय। सभी गन रुद्र के ही हैं। नंदी, भरेंगी आदी जो हमारे हैं। वे भीशिव के ही आग्या पालन में ततपर रहते हैं। जो असंखे प्रमत गन हैं, उनमें भी हमारा कोई नहीं है। वे सभी शिवाग्या प्रायन होकर द्वार पर खड़े रहते हैं। यद्यपी वे सभी हमारे भी हैं, तथा पी उनसे हमारा मन नहीं मिलता, अतव पापर हिते। आपको भी हमारे लिए एक गंकी रचना करनी चाहिए। के विचन को हितकारक तथा सुख प्रदमाना, उस समयसी घटना घटित होने पर परमाया परमेश्वरी शिवपत्नी पार्वती ने मिन में ऐसा विचार किया कि मेरा कोई एक ऐसा सेवक होना चाहिए, जो परमशुब, कार्यकुशल और अमेरी ही आग्या में ततपर रहने व परमशुब, भायमान और अमहान बल पराक्रम से संपन्न था, देवी ने उसे अनेक प्रकार के वस्त्र, नाना प्रकार के आभूशन और बहुत सा उत्तम आशिरवाद देका कहा, तुम मेरे पुत्र हो, मेरे अपने ही हो, तुम्हारे समान प्यारा मेरा यहां कोई दूसरा नहीं है, पार्वती के ऐसा कहने पर वह पुरुश उन्हें नमस्कार करके बोला, गनेश ने कहा, मा, आज आपको कौन सा कार्या आपड़ा है, मैं आपकी कतना नुसारों से पूर्ल करूंगा, गनेश के उपूचने पर पार्वती जी अपने पुत्र को उत्तर देते हुए बोली, शिवा ने कहा तात, तुम मेरे अपने हो, अतल तुम मेरी बात सुनो, आज से मेरा पुत्र हो, मेरे वारपाल हो जाओ, सक पुत्र, तुम मेरी आज्या के बिना कोई भी हट्पूर्वक मेरे महल के भीतर प्रवेश न करने पाए, चाहे वह कहीन से भी आए, कोई भी बेटा, यह मैंने तुम से बिलकुल सत्य बात कही है, ब्रमहाजी कहते हैं मुने, यो कहकर पारवती ने गनेश के हाथ में एक सुद्रिल छळी दे, दी, उस समय उनके सुन्दर रूप को निहार कर पारवती हर्शमग्न हो गई, उन्होंने परम प्रेम पुर्वक अपने प पर पहरा देने लगे, उधर शिवा अपने पुत्र गनेश को अपने दर्वाजे पर नियुक्त करके स्वयम सक्खियों के साथ स्नान करने लगी, मुनिश्रेश्ट, इसी समय भगवान शिव, जो परम कौतु की तथा नाना प्रकार की लीलाइं रचने में निपुन है, द् कहा जाना, चाहते हो, इस समय यहां से हट जाओ, यो कहकर गनेश ने उन्हें रोकने के लिए छुरी हाथ में ले ली, उन्हें ऐसा करते देख शिव जी बोले, मूर्क, तू किसे रोक रहा है, दुर बुधे, क्या तू मुझे नहीं जानता, मैं शिव के अतिरेक्त और कोई नहीं हूँ, फिर महेश्वर के गन उसे समझा कर हटाने के लिए वहां आये और गनेश से बोले सुनो, हम मुख्य शिव गन ही द्वारपाल है और असर्वव्यापी भगवान शंकर की आग्या से तुम्हें हटाने के लिए यहां आये हैं, तुम्हें भी गन समच कर हम लोग निर्भय ही बने रहे, उन्होंने शिव गनों को फटकारा और अदर वाजे को नहीं छोड़ा, तब उन सभी शिव गनों ने शिव जी के पास जाकर सारा वृतांत उन्हें सुनाया, मुने, उनसे सब बातें सुनकर संसार के गतिस्वर उपद भुत्ली लावेहारी गनों, ये कौन है, जो इतना उच्छुआ खल होकर शत्रों की भानतिबक रहा है, इस नवीन द्वारपाल को दूर भगा दो, तुम लोग नपुन्सक की तरह खड़े हो का उसका वृतांत मुझे क्यो सुना रहे हो, विचित लीला रचने वाले अपने स्वामी शिन करके य ये श्री गिरिजा के पुत्र हैं, तथा द्वारपाल के रूप में बैठे हैं, तब लीला रूप शनकरने विचित लीला करनी चाही तथा अपने गनों का गर्व भी गलित करना चाहा, इसलिए गनों को तथा देवताओं को बुला कर गनेश्ची से भीशन युद्ध करव अंततो गत्वा स्वयम शूलपानि महेश्वर ने आकर त्रिशूल से गनेश्ची का सिरकार दिया, जब ये समाचार पार्वती जी को मिला, तब वेक्रोध हो गई और बहुत सी शिक्तियों को उत्पन करके उन्होंने बिना विचार इन्हे प्रलय करने की आग्या दे दी, फिर तो, शक्तियों की द्वारा प्रलय मचाई जाने लगी, उन शक्तियों का वह जाजवल्यमान तेज सभी दिशा उनको दगधसा किये डालता था, उसे देखकर वे सभी शिवगन भायबीत हो गिये और भाग कर दूर जा खड़े हुए, मूने, इसी समय तुम दिव्यद की साथ सलाह करने लगे के इस दुख का शमन कैसे हो सकता है, फिर उन्होंने यही निश्चा किया कि जब तक गिरिजा देवी कृपा नहीं करेगी तब तक सुक नहीं प्राप्त हो सकेगा अब इस विशिमन और विचार करना वियर्थ है, ऐसी धारना करके तुम्हारे सहित स के चरनों में अभिवादन किया, फिर देवगं की आग्या से रिशी बोले, देवर शियों ने कहा जगदमबे, तुम्हे नमस्कार है, शिवपक्नी, तुम्हे प्रनाम है, चंडे के, तुम्हे हमारा अभिवादन प्राप्त हो, कल्यानी, तुम्हे बारंबार प्रनाम है, अम्बे, तुम ही आदी शक्ती हो, तुम ही सदा सारी स्रिष्टि की निर्मानक तर्त्री पालिका शक्ती और सनहार करने वाली हो। देवेशी, तुम्हारे कोप से सारी त्रिलो की विकल हो रही है, अतहा प्रसन हो जाओ और अक्रोध को शान्त करो। देवी, हम लोग तुम्हारे चरनों में मस्तक जुकाते हैं। ब्रह्माजी कहते हैं नारद। यो तुम सभी रिशियोद्वारास्तुती किये जाने पर भीपरादेवी पारवती ने उनकी और क्रोधभरी द्रिश्ट से ही देखा, किन्तु कुछ कहा नहीं। तब उन रिशिय ने कहा देवी, अभी सनहार होना चाहता है, अतरक्षमा करो, क्षमा करो। अंबिके, तुम्हारे स्वामी शिव भी तो यही स्थित हैं, तनिक उनकी और तो द्रिश्ट पात करो। हम लोग, ये ब्रह्माजी कहते हैं मूने, सभी देवर्शियों कहका रत्यंत दीन भावसे व्याकुल हो हाथ जोड़कर चंडिका की सम्मुक खड़े हो गए, उनका ऐसा कथन सुनकर चंडिका प्रसन हो गई, उनकी हृदय में कारुना का संचार हो आया, तब वे रिश्यों से बोली, देवी ने कहा रिश्यो, यदि मेरा पुत्र जीवित हो जाए और वो तुम गुसे, सरवाध्यक्ष, कापत प्रदान कर दोगी तभी लोप में शांती हो सकती है, अन्यथा तुम्हे सुख नहीं प्राप्थ हो सकता। ब्रह्मा जी कहते हैं मूने, पार्वती के यों कहने पर तुम सभी रिश्यों ने उन देवताओं के पास आकर सारा वृतान के सुन प्रिलोकी को सुख मिल सके वही करना चाहिए, अतहब उत्तरदिशा की ओर जाना चाहिए और जो जीव पहले मिले, उसका सिर काटकर उस बालका के शरीर पर जोड़ देना चाहिए, ब्रहमा जी कहते हैं मूने, तदनंतर शिव जी की आग्या का पालन करने वाले उन देवता उन्होंने वह सारा कार्य संपन्न किया, उन्होंने उस शिशू शरीर को धो पुंच कर विदिवत उसकी पूजा की, फिर वे उत्तरदिशा की ओर गए, वहाँ उन्हें पहले पहले एक दातवाला एक हाथी मिला, उन्होंने उसका सिर लाकर उस शरीर पर जोड़ दिया, सुनकर सभी देवों और पार्षदों को महान आनंद हुआ, ततपश्चात ब्रह्मा, विश्लु आदी सभी देवतापने स्वामी निर्गुन स्वरूप भगवान शंकर को प्रनाम करके बोलिट स्वामिन, आप महात्मा के जिस तेज से हम सभी उपन हुए हैं, आपका वही तेज वेदमंत्रिक्य अभ्युक से इस बालक में प्रवेश करे, इस प्रकार सभी देवताओं ने मिलकर वेदमंत्र द्वाराजल को अभिमंत्रिक किया, फिर शिव को स्मरंग करके उस उत्तम जल को बालक के श्रीर पर छिरक दिया, उस जलका स्पर्श होते ही वह बालक श सन्नता खेल रही थी। उसकी आक्रिती का मनियती और उसकी सुन्दर प्रभा फैल रही थी। मुनिश्वर। पार्वती नंदन उस बालक को जीवित देखकर वहां उपस्तित सभी लोग आनन्दमग्न हो गय और सारा दुख विलीन हो गया। तब हर्श विभोर होकर सभी र다 र्योड अन्व सिव草 नमग्नमा शेविय औनमा शेविय।